हेलो एवरीवन, अभी हम lucents gk modern India में पढ़ेंगे wavell plan और shimla conference के बारे में। विस्काउंट वेवल वॉइसरॉय बने थे अक्टूबर 1943 से और ये रहे थे फेब 21 फेब 1947 तक। और इन्होंने एक प्लान प्रपोज किया ब्रिटिश गवर्नमेंट को मई 1945 में। पहले लंदन में उनके जो आइडियाज़ थे उनको प्रॉपरली डिस्कस किया गया और फाइनली एक डेफिनेटिव प्लान ऑफ एक्शन बना और फिर ये 14 जून 1945 को प्रेजेंट किया गया। तो उस टाइम पे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे इंडिया के लिए एल एस एमरी, उन्होंने ये प्रेजेंट किया। तो इस प्लान में था क्या? सबसे पहले लॉर्ड वेवल ने क्या करा, एक कॉन्फ्रेंस बुलवाई शिमला में। शिमला में जून 25 1945 में ये कॉन्फ्रेंस बुलवाई गई और यहाँ पर सभी पार्टीज़ के लोग आए थे। Congress, Muslim League, Sikh, depressed classes सभी लोग आए थे। इनफैक्ट जो यूरोपियंस थे भारत में, एंग्लो इंडियंस, भारत में रहने वाले यूरोपियंस, उन सभी के मेंबर्स भी आए थे। इन सभी ने इस मीटिंग में हिस्सा लिया। और यहाँ पर इस मीटिंग का उद्देश्य क्या था, एम क्या था कि गवर्नर जनरल की Executive Council बनानी है और नया संविधान बनाना है। तो आप समझ रहे हो, ब्रिटिश सरकार मान तो चुकी है कि आज़ादी देनी है, अब मुद्दा क्या है कि आज़ादी कैसे दी जाए। इसको लेकर सारी चर्चाएं हो रही थी। इसी को लेकर मामला अटका हुआ था क्योंकि लीग चाह रही थी, लीग कुछ और चाहती थी, वो चाहती थी कि पाकिस्तान मिल जाए और कांग्रेस पाकिस्तान नहीं चाहती थी। लेकिन इसके कारण मुस्लिम लीग का जो सपोर्ट था वो नहीं मिल रहा था और इस कारण आज़ादी भी नहीं मिल रही थी, क्योंकि ब्रिटिश कहते थे हम लगभग 25% आबादी की मंजूरी के बिना कैसे आपको सत्ता दे दें। और ये एक, ये एक तरीके से सोची समझी रणनीति भी थी, वही डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी को फॉरवर्ड किया जा रहा था। अब wavell plan के मेन प्रपोजल्स क्या-क्या थे? wavell plan में कहा गया था कि जो Executive Council होती है, वॉइसराय जो रहेंगे उस Executive Council की जो मुख्य तरीके से निर्णय लेती है वो Executive Council, उसमें जो वॉइसरॉय और कमांडर इन चीफ रहेंगे, कमांडर इन चीफ कौन? जो आर्मी का जो हेड होता है, उन दो को छोड़कर सभी मेंबर्स भारतीय होंगे। और कहा गया जो काउंसिल है उसमें बैलेंस्ड रिप्रेजेंटेशन होगा सारे इंडियंस का, including caste Hindus, Muslim depressed classes, Sikh, इन सबको मिलाकर। और मुस्लिम को 14 मेंबर्स में से 6 मेंबर्स मुस्लिम को दे दिए गए, जो उनकी जो शेयर ऑफ पॉपुलेशन है 25% उससे ज़्यादा था। इसमें सबसे बड़ी बात क्या कही गई कि वॉइसरॉय या गवर्नर जनरल जो है उसके पास अभी भी वीटो का पावर होगा। ये मिनिमल होगा लेकिन पावर तो होगा ना। अब वीटो रख रहे हैं, इसका मतलब चीफ कौन हो गया?
अब जो वो चाह रहे हैं वही होगा ना। अगर अंग्रेजी हुकूमत नहीं चाहेगी कोई बिल पास हो तो वो रुक जाएगा, वो पास ही नहीं हो पाएगा। फिर क्या कहा गया, जो फॉरेन अफेयर्स पोर्टफोलियो है वो गवर्नर जनरल से इंडियन मेंबर को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, लेकिन जो डिफेंस है वो जब तक पूरा पावर पूरी तरीके से इंडिया के पास नहीं आ जाता तब तक ब्रिटिश जनरल ही उसे हैंडल करेगा। फिर जितनी भी पार्टीज थी उनसे एक लिस्ट मांगी गई मेंबर्स की जो आगे चल के Executive Council का पार्ट बनेगी, लेकिन बहुत सारे मतभेद थे और यही मतभेद देखते हुए वेवल ने कहा कि कोई बात नहीं, अगर आप कॉमन लिस्ट नहीं दे सकते तो आप इंडिविजुअल लिस्ट दे दीजिए अपनी अपनी पार्टी की तरफ से। तो अब इसमें प्रॉब्लम क्या थी, मेजर इशू था कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच। कांग्रेस जो थी वो बोलती थी कि वो एक सेक्युलर पार्टी है, वो मुस्लिम्स को भी रिप्रेजेंट करती है, लेकिन जो मुस्लिम लीग है वो बोलती थी जितने भी मुस्लिम्स हैं उसको सिर्फ मुस्लिम लीग रिप्रेजेंट करती है। और उसी टाइम पे जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद है उन्होंने बोला था कि मैं जीता ज़्यादा एग्जाम्पल हूँ, मैं मुस्लिम लीग को रिप्रेजेंट नहीं करता हूँ, मैं कांग्रेस को रिप्रेजेंट करता हूँ। तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि जो मुस्लिम्स है उसको मुस्लिम लीग ही रिप्रेजेंट करती है। तो ये जो था ये इशू था। आगे कहा गया कि अगर ये प्लान वर्क करता है तो सिमिलर काउंसिल्स बनाई जाएंगी सारे प्रोविंसेस में वहाँ के लोकल लीडर्स को लेके। अब shimla conference में क्या हुआ, लॉर्ड वेवल का जो प्लान था वो shimla conference में जाके डिस्कस किया गया। जो 21 पॉलिटिकल लीडर्स हैं उन्हें बुलाया गया, इनमें महात्मा गांधी और जिन्ना भी थे। इनको शिमला बुलाया गया जून 25 1945 को। ये जो कॉन्फ्रेंस थी ये एक फेलियर थी क्योंकि लीग और कांग्रेस जो है वो अपने डिफरेंसेस सेटल नहीं कर पा रही थी। अब कांग्रेस और लीग में क्या डिफरेंस था, जैसे हमने अभी बात की, जिन्ना बोल रहे थे कि मुस्लिम जो है मुस्लिम्स को रिप्रेजेंट सिर्फ मुस्लिम लीग ही करेगी, तो कांग्रेस कोई भी मुस्लिम रिप्रेजेंटेटिव काउंसिल में नहीं ला सकता। और कांग्रेस इसके अगेंस्ट में थी। कांग्रेस बोल रही थी हम भी चाहे तो मुस्लिम मेंबर्स को नॉमिनेट कर सकते हैं क्योंकि हम मुस्लिम्स को भी रिप्रेजेंट करते हैं। फिर wavell plan में 14 में से 6 तो मुस्लिम रिप्रेजेंटेटिव्स ही थे जो मुस्लिम शेयर ऑफ पॉपुलेशन से ज़्यादा थे। उसके बाद भी अब जिन्ना क्या चाह रहे थे कि Executive Council में अगर कोई भी निर्णय लिया गया तो उसमें कम से कम 2/3 बहुमत होनी चाहिए। मतलब अगर कोई निर्णय लिया जाए और उसमें 51% लोग अग्री कर रहे हैं तो उसको माना नहीं जाएगा, कम से कम 2/3 बहुमत लगेगी। तो कांग्रेस ने इस अनरीजनेबल डिमांड को भी अपोज किया। फिर जिन्ना ने कहा जब तक मुस्लिम लीग को ही इंडियन मुस्लिम का सोल रिप्रेजेंटेटिव नहीं घोषित किया जाता तब तक वो काउंसिल में नाम नहीं देंगे।
ये जो wavell plan था ये भी फेल हो गया और ये आखिरी चांस था जिससे पार्टीशन को अवॉइड किया जा सकता था। फिर इसके बाद जो वॉर थी वो ख़त्म हुई, फिर न्यू लेबर गवर्नमेंट आई, लेबर पार्टी आई ब्रिटेन में, और जो नई लेबर पार्टी थी वो जल्दी से जल्दी इंडिया को इंडिपेंडेंस देना चाहती थी और इसी के लिए उन्होंने भेजा था cabinet mission. Thank you.